17 तारीक की रात की घटना यूजली प्राया घटनाओं में ऐसा दिखा जाता है कि घटना होने के बाद केस दर्ज होता है और फिर अनुसंधान प्रारम होता है लेकिन इस घटना में घटना इस्थल किसी और थाना में था और घटना का उद्वेदन किसी और थाना प्रभारी क की तीम के द्वारा किया गया गटना सतरा तारी की रात को एक पिक अप गाड़ी लेकर एक चालक सहरसा की ओर जा रहा थे हथा थाना चेतर से निकले हुए थे और जब वह बल्लीपुर गाची के पहुंचे तो कुछ अपरादियों ने इनको रोक कर गए उनकी पिक अप में ज तो हतोरी थाना के द्वारा सिवाजी नगर थाना को सुझित किया गया और उसमें सिवाजी नगर थाना के ASI शिफशेंकर मंदल जो की ड्यूटी में थे उनको जैसे ही पता चला तो इन्होंने कारी शित्र की प्रवाद ना करते हुए सही पुलिस पदादिकारी होने का पर पहचान कर ली जब तक हतोरी थाना आता तब तक अपरादियों की पैचान स्वाइं अपने इस तर से कर चुके थे और अपरादियों को गरफतार किया पुरी रात हमारा भियान चला दौनों थाना के सही इसमें दो अपरादी सिंट्व कुमार और बसंद कुमार पकड़े उनके पास ते जो लूती की पिकपुप थी वह ना में जो मोटर साइक्ल से घटना काय दिए वह मोटर साइकल ब्रामत रहा हुए उनके द्वारा जो डूबाइल साइक दोड़ास नहीं ноч Our ऐसे गाड़ी का जैक था शटेपनी थी विहरा चाइंड हों परामत रहा ह थाना साथ दिन के अदर उन दोनों को भी ग्रफ्टार करेगा गटना का उद्वेदन हो गया है लूट की घटना थी काफी सम्मेदन सी घटना थी इस घटना वे ऐसा इश्व शंकर मंदल ने बहुत अच्छा रोल ने वाया है हाथ होड़ी थाना का रोल भी ठीक है लेकिन कि द्यास अभी हम लोग रिगाल रहे हैं वर्तमाइं में तो पता नहीं चला है लेकिन अभी हम लोग प्रयास करें है हाथ है हाथ है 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 ऐसे का अटक्रेश जान जान देना है झाल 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